नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अभिनव तुषांशु पांडे। अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। आप लोगों का एक सवाल होगा और वो ये है कि मैं बहुत ज़्यादा हिस्ट्री के ऊपर जोर क्यों देता हूँ, मैं क्यों हमेशा अलग-अलग साइंटिस्ट और अलग-अलग समय में होने वाली घटनाओं के पीछे पड़ा रहता हूँ। तो इसका उत्तर ये है कि शिक्षा का उद्देश्य आपको मशीन बनाना नहीं है, आपसे गुणा भाग करा देना और वो भी बहुत तेज़ी से करने के लिए आपको सक्षम बना देना, वो सिर्फ आपको एक अच्छा कैलकुलेटर बनाना है जो पच्चीस रुपये में आता है। तो फिर शिक्षा का उद्देश्य क्या है? शिक्षा के दो उद्देश्य हैं। पहला ये कि आप नए सवालों और नई सोचों के लिए, नई, आ, पर, नए चैलेंजेस के लिए जो है तैयार होके रहें, ठीक है। और दूसरा यहाँ पर उद्देश्य ये है कि आप उन चीज़ों पर गर्व कर सकें, आपको उन चीज़ों की गरिमा हो जो आपके पास है और जो आपको अपने बुजुर्गों, अपने पुरखों से मिली हुई है। हम आज जितना भी विज्ञान देखते हैं, ये पूरे संसार के ज्ञान का एक बहुत ही छोटा सा हिस्सा है और उससे कहीं बड़ी बात ये है कि हम अभी भी जितना जानते हैं उससे कहीं ज़्यादा नहीं जानते। आपके पास में असीम संभावनाएं हैं इस दुनिया को एक्सप्लोर करने के लिए, लेकिन उसके लिए जो है आप में एक काबिलियत होनी चाहिए और वो है सवाल पूछने की। आपके पास में यदि हिस्टोरिकल नॉलेज रहेगा, जब आप देखेंगे कि जो है हमारे अलग-अलग वैज्ञानिकों ने अलग-अलग समय पर किस प्रकार से सवाल किए, तो हो सकता है कि आप में से कोई एक अलबर्ट आइन्स्टाइन, अलबर्ट आइन्स्टाइन निकल के आ जाए। और एक शिक्षक होने के नाते अगर मैंने एक भी ऐसा से, मतलब विद्यार्थी तैयार कर लिया तो इस संसार के ऊपर जो मेरा ऋण है वो तो निकल जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का ये ऐतिहासिक चर्चा का विषय क्या है। आज की चर्चा का विषय है गुरुत्वाकर्षण। बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके बारे में हम लोगों ने पहले भी बातें की हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके बारे में हमें और भी जानना है। तो पेन कॉपी सब किनारे रखिए, बढ़िया रिलैक्स हो जाइए। हो सके तो अपने छोटे भाई बहन या पेरेंट्स को बुलाकर और उसके बाद में बैठिए और आराम से जो है इस सेशन का आनंद लीजिए। तो आज की बातें क्या हैं, आइए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, हम लोग आज अपनी समझ के बारे में बात करेंगे, हमारे आसपास में जो हमारा संसार है उसके बारे में बात करेंगे और उसमें अवलोकन की भूमिका बताएंगे। अवलोकन, प्रेक्षण, ऑब्जर्वेशन, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट तथ्य है। अलबर्ट आइन्स्टाइन ने क्या कहा था कि नॉलेज से कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है इमेजिनेशन। अगर आप इमेजिन कर पाते हैं तो आपका आपके पास में नॉलेज होना या ना होना वो बहुत ही साधारण सी बात हो जाती है।
तो देखिए आज हम किस बारे में बात कर रहे हैं। जब से पृथ्वी बनी है और जब से इस संसार में मनुष्य ने आंखें खोली हैं, तब से सबसे बड़ा जो हमारा क्यूरियोसिटी का, कौतूहल का विषय है वो है ये ब्रह्मांड, अनंत ब्रह्मांड। हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं, ये मिल्की वे है और इसे हम आकाश में इस तरीके से घूमता हुआ, पलटता हुआ देखते हैं। हमारे जो बहुत सारे सवाल हैं कि ये तारे सितारे कहाँ हैं, वो कैसे होंगे, वो कितनी दूर होंगे, क्या हम वहाँ तक पहुँच सकते हैं। बहुत सारी कहानियाँ बनी, बहुत सारे किस्से बनाए गए, बहुत सारे तरीके से लोगों को डराया गया, लेकिन फिर भी अभी भी अगर मनुष्य के पास में जो है उसकी अनंत कल्पनाओं के लिए, उसके जो है कौतूहल के लिए कोई सबसे अच्छा विषय है तो वो है हमारा अनंत ब्रह्मांड। इस विषय पर बहुत सारी चर्चाएं की गई। इन चर्चाओं में से एक चर्चा मैं आपको बहुत ही जल्दी बताने वाला हूं। अगली जो कौतूहल का जो विषय था वो थी आग। अब ये आग ये बहुत कुछ कर सकती है, ये चीज़ों को जला सकती है, वो खाने को पका सकती है, लोहे को पिघला सकती है, हमारे आसपास की दुनिया बदल सकती है और कहीं ना कहीं मनुष्य के पूरे के पूरे, आ, विकास के दौरान जो है सबसे बड़ा योगदान किसी चीज़ का रहा है जिससे हम अभी भी आगे बढ़ते जा रहे हैं, वो है आग। आगे की बात कीजिए, ये देखिए ऐसी बड़ी-बड़ी शक्तियां हमारे पास हैं जिसे हम समझ नहीं पाते। कुछ लोगों ने भगवान का क्रोध, कुछ लोगों ने और कोई जो है कैलामिटी का नाम दे दिया, लेकिन ये है भूस्खलन, पूरा का पूरा पहाड़ धंस गया, यहाँ पर से बहुत सारी वनस्पति नीचे गिर गई। ये आखिर इतना बड़ा, इतनी बड़ी ताकत कहाँ से आई जो इतना बड़ा चेंज ला सकती है। इससे हमारा विश्वास भगवान पर और गहरा होने लगा, हमारे कुछ मान्यताएं अंधविश्वास का रूप लेने लगी और हमारे सोचने की एक दिशा बनती गई। आगे देखिए, समुद्र, उधर अनंत ब्रह्मांड और इधर अनंत समुद्र, इतनी बड़ी जलराशि, इसमें जो है एक निश्चित समय पे जो है जब पूर्णिमा होती है या जब अमावस्या होती है उस समय पानी में उथल पुथल होती है। हम बहुत सारे टाइड्स, हम बहुत सारे ज्वार भाटे लहरें देखते हैं और ये भी जो है हमारी सोच को एक नई दिशा देने के लिए बहुत ही अच्छा माध्यम रहा है। आगे देखिए, अब हम क्या देख रहे हैं, जीवन। यहां हम देखते हैं कि कैसे एक कोई मरता है और उसी पर एक नए जीवन की शुरुआत होती है। किस प्रकार से सब पूरा ब्रह्मांड चलता है, किस प्रकार से पूरे संसार की ये गाथा लिखी जाती है, जहां जीवन अपने आप में एक बहुत ही बड़ा सवाल है, बहुत ही बड़े कौतूहल का विषय है। आगे बात करेंगे हम। अब देखिए, यहाँ एक मुर्गी है, उसके छोटे-छोटे प्यारे-प्यारे बच्चे हैं इसको देखकर भी जो है हमारे मन में बहुत सारी संवेदनाएं आती हैं, हमारे मन में बहुत सारे सवाल आते हैं। इन सवालों का हमारे विकास के साथ में बहुत ही क्लोज कनेक्शन है, तो देखेंगे धीरे-धीरे करके। आइए आगे भी देखते हैं। आर्यभट्ट नाम तो आप लोगों ने बिल्कुल सुना होगा, लेकिन आर्यभट्ट ने क्या चीज़ की खोज की थी क्या आपको पता है? मतलब शून्य की खोज किसने की थी? इनके चित्र के पीछे ये रॉकेट, ये ब्रह्मांड जैसा, ये स्पेस जैसा कुछ दिख रहा है। आर्यभट्ट खगोलविद थे, उन्होंने सूर्य और बाकी तारे नक्षत्रों के बारे में बहुत ही गहरी गणनाएं की थी। उन गणनाओं के साथ साथ इनकी जो है किताब में एक बार शून्य का भी जो है उल्लेख है, जिसके नाम से हमें हम इन्हें जानते हैं। लेकिन ये खगोलविद थे, ये एक वैज्ञानिक थे और उस समय थे जिस समय जो है हमारे पास में मॉडर्न टूल्स नहीं थे। आइए आगे बात करेंगे, हम बात कर लेते हैं अरस्तु की। डेट देखिए, यहाँ आर्यभट्ट चार सौ छिहत्तर से चार सौ पच-, पाँच सौ पचास सी ई के टाइम के थे। अरस्तु जो है वो तीन सौ चौरासी से तीन सौ बत्तीस बीसी के टाइम के थे। ये इन्होंने जो है, मैंने इनके बारे में एक बार बात की थी, पंचभूत का सिद्धांत इनके द्वारा दिया गया था। इन्होंने कहा था कि जल, अग्नि, वायु और आकाश, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो है वो इन्हीं सारी चीज़ों से मिलके बनता है हमारा जो भौतिक संसार है। वो हर एक चीज़ जो है किसी न किसी तरीके से उसका कॉम्बिनेशन है। कणाद, कणाद ने एक सूत्र दिया था बहुत ही पहले, वेगः निमित्त विशेषात कर्मणो जायते, वेगः निमिष-, निमित्तापेक्षात कर्मणो जायते, नियत, नि-, नियत दिक क्रियाबंध हेतु वेगः संयोग विशेष विरोधी। यहाँ अगर आप जो है इसका ट्रांसलेशन करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इस व्यक्ति ने जो छः से चार बी सी ई मतलब बिफोर क्राइस्ट वाले टाइम में, उस समय ही उन्होंने वेग की बात की थी, फोर्स की बात की थी। उसी समय में उन्होंने संयोग विशेष विरोधी, मतलब इन्होंने जो है जड़त्व की बातें की थी, और ये वैशेषिक दर्शन में है, मैंने अपने मन से बना के नहीं लिखा है। तो महर्षि कणाद हमारे भारत के न्यूटन हैं, या हमको कहना चाहिए कि न्यूटन असल में जो है बाद का महर्षि कणाद निकला। ठीक है, आगे हम बात करेंगे निकोलस कोपरनिकस। इनका एक विशेष महत्व है। क्यों? पहली बात तो यह है कि कोपरनिकस ने दूरबीन बना ली थी और इन्होंने लोगों को बताया कि भैया हमारी पृथ्वी गोल है, गोल, ये संसार का केंद्र नहीं है, हम एक ग्रह हैं और हम बाकी सबके आसपास परिक्रमा कर रहे हैं, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा कर रहे हैं। इन्होंने जब ये बात बोली तो इस व्यक्ति को इनके देश में सामूहिक रूप से चौराहे में लटका कर फांसी दे दी गई। इन्होंने अपनी जान दे दी, लेकिन सत्य से नहीं हटे। ये बात अलग है कि इनको ये विचार बहुत बाद में आया। हम भारतीय लोग तो हमेशा से ही भूगोल कहते आए हैं, लेकिन फिर भी इस व्यक्ति की इज्जत इसलिए होनी चाहिए क्योंकि इन्होंने अपनी मान्यता को सामने रखते हुए अपनी जान दे दी। आगे और और भी बात करेंगे। इनका जो बचा कुचा काम था उसको गैलीलियो ने किया। ये भी जो है बहुत मारे मारे फिरते थे अपने समय में। ये बहुत ही अच्छे वैज्ञानिक थे और इन्होंने जो है, मैंने आपको पिछले कई वीडियो में दिखाया है कि कैसे इन्होंने पीसा के झुके हुए टावर से खड़े होकर के पत्थर गिराए और लोगों को बताया कि जो है अलग-अलग भार के पत्थर भी ज़मीन पर एक ही साथ पहुंचते हैं। इन्होंने ही बताया था कि जड़त्व क्या होता है। अब इसके बाद में जो है हमारे साथ में आए जोहानस केप्लर। जोहानस केप्लर की बात जब मैं आपको बताऊं तो ये वो वैज्ञानिक हैं जिन्होंने गणितीय मॉडल दिया। इन्होंने जो है क्या कहा, इन्होंने कहा कि सूर्य और सूर्य के आसपास जो है जितने भी ग्रह जो है वृत्ताकार या दीर्घवृत्ताकार मार्ग में गति करते हैं। इन्होंने प्रिसाइज कैलकुलेशन किया और प्रिसाइज कैलकुलेशन करने के बाद में जो है ग्रहीय व्यवस्था के बारे में बताया। ये भी आर्यभट्ट के बाद ही आए थे, हो सकता है उन्होंने आर्यभट्ट की किताबें पढ़ी हो, लेकिन इस व्यक्ति ने अपने शिष्यों को कहा कि भाई आप ग्रही व्यवस्था की जो है जानकारी जो भी है उसके हिसाब से सूत्र दीजिए, एक गुणा भाग कर सकें हम जो है अगली बार जो है कब सूर्य ग्रहण कब चंद्र ग्रहण होगा, जो हम पंचांग में देख लेते हैं उसके बारे में जो है हम प्रिसाइज कैलकुलेशन कर सकें, इसके लिए आप हमको एक गणितीय मॉडल दो। इन्होंने ये मॉडल तैयार किया, अपने मॉडल के हिसाब से बताया कि हमारे सौर मंडल का केंद्र सूर्य है और सूर्य के चारों ओर सभी ग्रह परिक्रमा करते हैं, पृथ्वी भी उनमें से एक ग्रह है। ये हैं वो वैज्ञानिक। इन सब की बात करते हुए मैं न्यूटन का नाम न लूं ऐसा तो हो नहीं सकता। अब न्यूटन ने क्या किया था भाई? न्यूटन वो व्यक्ति हैं जिन्होंने चोरी की थी। ये क्या बात हुई? हाँ बिल्कुल सही बात है, न्यूटन ने चोरी की थी। कैसे भाई? देखिए, सबसे पहले जो है निकोलस कोपरनिकस आए, फिर जो जोहानस केप्लर आए, ठीक है, और उसके बाद में जो है हमारे पास में गैलीलियो गैलीलियो गैली थे। अब ये तीन व्यक्ति, इन्होंने बताया क्या, जोहानस केप्लर ने बताया कि ग्रही चाल जो है क्या होती है, क्या गैलीलियो ने बताया कि पृथ्वी के अंदर गुरुत्वाकर्षण कैसे काम करता है। इन दोनों के विचारों को इन्होंने मिला दिया, एक पुस्तक छाप दी और हो गए विश्व प्रसिद्ध वैज्ञानिक।
लेकिन ये बात कितनी सही है, आप समझिए कि विश्व प्रसिद्ध वैज्ञानिक बनने के लिए इन दोनों के शोध के बीच में एक संबंध स्थापित करना जरूरी था। कोई बच्चों का खेल नहीं था कि इन्होंने दो किताबें ली, उसके पन्ने जोड़े और उसके बाद में नई किताब छाप दी। और उस समय के लोग इतने बेवकूफ़ नहीं थे कि इनकी बात ऐसे ही मान लेते, लेकिन ये महान गणितज्ञ थे और इन्होंने बताया कि किस प्रकार से जोहानस केप्लर और गैलीलियो गैली, इन दोनों की बातें जो है एक दूसरे से इत्तेफाक रखती हैं। किस प्रकार से सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करता हुआ करती हुई पृथ्वी या पृथ्वी के चारों ओर परिक्रमा करता हुआ जो चाँद है, उसका जो मतलब उसकी जो चाल है वो बिल्कुल जो है सेब के नीचे गिरने से जुड़ी हुई है। इन्होंने बताया कि एक यूनिवर्सल लॉ ऑफ मोशन है, यूनिवर्सल लॉ ऑफ मोशन या यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल लॉ। इन्होंने तो गुरुत्वाकर्षण के बारे में जो कल्पना की और उसके बाद में दावे के साथ कहा कि न सिर्फ यहाँ आप दूसरी गैलेक्सी चले जाइए, दूसरी ब्रह्मांड मतलब दूसरे आकाशगंगा में चले जाइए, दूसरे सोलर सिस्टम में चले जाइए, आप पूरे अंतरिक्ष पूरे ब्रह्मांड के किसी भी कोने में चले जाइए, लेकिन मैंने ये जो जी का मान दिया है ये हर एक जगह बिल्कुल सही बैठेगा। ये कैलकुलेशन थी इनकी। इसके अलावा इन्होंने लाइट के बारे में जो है जो गणनाएँ की थी वो भी बहुत अच्छी बात है। इन्होंने संगीत के बारे में बात की, इन्होंने बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात की। हम इनके बारे में बात कर लेते हैं, थोड़ा बहुत पुण्य हमको भी मिल जाएगा। न्यूटन करीबन करीबन 100 सालों तक इनकी जो, जो इनकी जो गणनाएँ थी, इनकी जो मान्यताएँ थी, उनको तो सीधे-सीधे तौर पर माना गया। आज भी एनसीईआरटी आपको न्यूटोनियन फिजिक्स ही पढ़ाती है। हम लोगों ने मॉडर्न फिजिक्स पढ़ना शुरू नहीं किया है, लेकिन मॉडर्न फिजिक्स के इतिहास में जितना इंपॉर्टेंट नाम है हाइजेनबर्ग का, जितना इंपॉर्टेंट नाम है नील्स बोर का, उन सारे के सारे लोगों के बाद में एक और न्यूटन आए हमारे पास में, जिन्होंने हाइजेनबर्ग, नील्स बोर और, और जितने भी वैज्ञानिक थे, इन प्लैंक, इन सारे वैज्ञानिकों के जो विचार थे उन सारे विचारों को कंपाइल किया और कंपाइल करने के बाद में हमें ग्रहीय व्यवस्थाओं के बारे में एक और स्पेशल बात बताई। वो वैज्ञानिक मेरे फेवरेट, आपके भी फेवरेट, अलबर्ट आइंस्टाइन। इन्होंने क्या बताया? इन्होंने बताया कि भैया गुरुत्वाकर्षण नाम की कोई चीज ही नहीं है। ये कैसी अजीब बात है। हाँ, उन्होंने बताया कि गुरुत्वाकर्षण नाम की कोई चीज ही नहीं है, कोई ऐसा बल नहीं होता जिसे हम गुरुत्वाकर्षण कह सकते हैं। तो फिर पृथ्वी हमें क्यों आकर्षित करती है? उन्होंने कहा क्योंकि वो भारी है। अरे तो वही बात तो न्यूटन ने भी कही है। नहीं, न्यूटन ने कहा कि गुरुत्वाकर्षण का बल m1 m2 ये सब नहीं, एक उन्होंने कहा कल्पना करो कि एक कपड़ा है, उस कपड़े में जो है आप जो है अगर किसी पत्थर को डालोगे तो वो सी-, मतलब ऐसे गेंद को ऐसे लुढ़काओगे तो वो सीधा सीधा चला जाएगा, बिल्कुल सही बात है। लेकिन यदि आप कपड़े के बीच में ऐसे तानने के बाद में कपड़े को उसके बीच में यदि आप एक भारी पत्थर रख दें तो कपड़ा टेढ़ा हो जाएगा। अब आप अगर सीधी रेखा में किसी गेंद को लुढ़काने का प्रयास करेंगे तब भी वो गोल गोल घूमने लगेगी। और उन्होंने स्पेस टाइम फैब्रिक की बात कर दी। इन्होंने कहा कि जिस प्रकार से इस कपड़े में, इस जाल में ये पत्थर रखने से यहाँ आसपास का कपड़ा घूम मतलब झुक जाता है, बेंड हो जाता है, उसी प्रकार से हर भारी वस्तु स्पेस टाइम फैब्रिक में एक विकार उत्पन्न करती है और इस विकार के कारण जो दूसरे ग्रह हैं वो उसके आसपास वृत्ताकार मार्ग में गति करते हैं। ये बात थी जो कल्पना से ओतप्रोत थी, जो भरी हुई थी कल्पनाओं से, और ये कल्पना की थी अलबर्ट आइन्स्टाइन ने। उन्होंने ये भी कहा था कि अलबर्ट आइन्स्टाइन का आइन्स्टाइन्स रिंग बोलते हैं, एक पोर्टल बनाने की बात की थी। उन्होंने कहा था कि स्पेस को कुछ इस प्रकार से भी व्यवस्थित किया जा सकता है कि आप अरबों किलोमीटर की दूरी कुछ ही सेकंड्स में पूरी कर पाएंगे यदि आपको एक पोर्टल मिल गया जो इस स्पेस टाइम के फैब्रिक में एक छेद कर दे। तो अब मैं आप लोगों से कमेंट सेक्शन में एक आंसर लिखने के लिए बोलता हूं कि अलबर्ट आइन्स्टाइन्स रिंग के बारे में उन्होंने कब बताया था। जल्दी से कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। आपको अगर ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस, क्योंकि इसके बाद तो हमारा चैप्टर चालू होने वाला है, तो अगर आपको ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे एप्लीकेशन का, अभीप्सा एप्लीकेशन का जो है लिंक मिलेगा और ये लिंक जो है आपको हमारे एप्लीकेशन तक ले आएगा। आप एप्लीकेशन जरूर इंस्टॉल कीजिए और उसके बाद में हमारी मुलाकातें होती रहेंगी हर एक रोज़। तो मिलते हैं अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।